नमस्कार, वंदे मातरम। दोस्तों, स्वागत है आप सबका SainikPathshala में। आज के वीडियो के महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर आया हूं, जैसे आप बोर्ड पर देख पा रहे हैं दोस्तों। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबको मैं एक विषय के ऊपर कमेंट करने के लिए आग्रह करता हूं दोस्तों। दोस्तों, हम जो पूर्व सैनिक होते हैं, हमारी सैनिक जीवन की बहुत सारी यादें हमारे पास होती हैं। तो ऐसे में कुछ ऐसी चीजें, कुछ ऐसी वस्तुएं जो हमारे सैनिक जीवन के समय हमारे साथ अटैचमेंट होता है, उनका हमारे साथ जुड़ाव होता है, वो चीजें हम संभाल के रखते हैं। जैसे रिक्रूटी के समय के ड्रेस मेरे पास हैं, मैं जब रिक्रूट हुआ करता था, मेरा मुफ्ती ड्रेस मेरे पास है। ये जो ये जो कोट मैं पहन रहा हूं, ये मेरा मुफ्ती ड्रेस का कोट है दोस्तों। और साथ ही साथ लास्ट टाइम में जब मैं रिटायरमेंट हो रहा था, उस टाइम का मेरा जो यूनिफॉर्म है, चाहे ब्लैक ड्रेस हो चाहे कॉम्बैट ड्रेस हो, उसके साथ उसके बेल्ट, कैप, लैनियर्ड, बूट सब कुछ मेरे पास है। साथ ही साथ जो अंतिम समय में मेरे को जो भी मेडल्स लागू थे वो सारे मेडल्स मेरे पास हैं। और मेरा जो यूनिट पैटर्न का ट्रैक शूट है वो भी मेरे पास है। तो आप सबके पास आपके रिक्रूटी से लेके रिटायरमेंट तक के जो यादें हैं, उनमें से क्या चीजें, क्या-क्या ऐसी वस्तुएं आपके पास हैं, जरा आप कमेंट जरूर कीजिएगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ेंगे इंफॉर्मेशन की ओर। आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सबसे आग्रह है, अगर SainikPathshala चैनल में आप पहली बार विजिट कर रहे हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए, इसका हिस्सा बने रहने के लिए और आपसे जुड़ी हुई भरोसेमंद जानकारियों को पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। सबसे पहली जानकारी जैसे आप देख पा रहे हैं, सेना प्रमुख की सख्त हिदायत, कड़ी चेतावनी, जवानों के लिए एक नया युग लाएगा। जी हां दोस्तों, सेना प्रमुख द्वारा एक चेतावनी जारी किया गया है कि जवानों को कुछ कामों में इस्तेमाल ना किया जाए, उनकी स्वाभिमान को ठेस पहुंचने वाले जो काम होते हैं उनमें उनका इस्तेमाल ना किया जाए। बाकायदा लेटर जारी किया गया और लिस्ट जारी किया गया है। टोटल 20 ऐसे काम हैं जिनसे जवानों को दूर रखने के बारे में जो सेना प्रमुख हैं उन्होंने हिदायत दी है। तो चलिए लेटर और उन 20 कामों के लिस्ट को देख लेते हैं।
दोस्तों, ये जो लेटर आप देख पा रहे हैं, हेडक्वार्टर 81 सब एरिया का 6 जनवरी 2024 का लेटर है। ये लेटर कई सारे हेडक्वार्टर्स को, ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स को, कोर आरटी ब्रिगेड वगैरह को एड्रेस किया गया है। और इसी लेटर में जो सेना प्रमुख हैं उनकी द्वारा दी गई कुछ हिदायतें, कुछ चेतावनियां भेजी गई हैं कि जवानों को कुछ कामों से जो है दूर रखा जाए। कुल मिलाकर के 20 ऐसे काम हैं। ये जो आप लिस्ट देख पा रहे हैं, अवॉइडेबल टास्क ऑफ सोल्जर्स, यानी कि कुछ ऐसे काम जिनसे सोल्जर्स को दूर रखा जाए, जिनसे जवानों को दूर रखा जाए, ऐसे कामों की ये सूची है जिसको मैं आपको अभी हिंदी में समझाता हूं। दोस्तों, ये जो आप लिस्ट देख पा रहे हैं ये वही लिस्ट है, सैनिकों का टाला जा सकने वाले कार्य, यानी कि सेना प्रमुख ने ऐसी हिदायतें, ऐसे चेतावनियां दी हैं कि इन कार्यों से सैनिकों को दूर रखा जाए। तो दोस्तों, आप जैसे देख पा रहे हैं, कार के दरवाजे खोलना, हवाई अड्डों, रेलवे स्टेशन पर सामान ले जाने वाले सामान ट्रॉली को धक्का देने वाले प्ले कार्ड धारक का काम कराना, 3 नंबर में सार्वजनिक कार्यक्रमों में बच्चों के लिए छाता पकड़ना, ट्रेड्समैन विशेष रूप से हाउसकीपर को वर्दी पहने हुए सार्वजनिक स्थानों या सड़कों पर कार्य करने से बचाना, बचना चाहिए। आगे दोस्तों, सेरेमोनियल परेड के अलावा अन्य कार्यों के दौरान विभिन्न अधिकारियों, वरिष्ठ अधिकारियों को ले जाने वाले स्टिक ऑर्डरली या मार्कर का काम भी ना कराया जाए। हवाई अड्डों, रेलवे स्टेशनों, हेलीपैडों पर चाय नाश्ता परोसने के लिए जलपान कक्ष स्थापित करें, यानी कि जवानों का इस्तेमाल उसके लिए ना हो। आगे सार्वजनिक स्थानों, गैर अफसर्स मेस समारोहों और निजी पार्टियों में वेटर के रूप में काम कराना, इनसे भी अवॉइड किया जाना चाहिए। आगे दोस्तों आठ नंबर में अफसर्स मेस में आडंबर पूर्ण उत्सव समारोह में बड़ी संख्या में सेवा कर्मचारी शामिल होते हैं और भड़कीला जोरदार प्रदर्शन दिखाया जाता है, ये भी जो है ना किया जाए। फोटोग्राफर के रूप में सामाजिक आयोजनों के दौरान असंगत संख्या में रहना, सार्वजनिक स्थानों, सड़कों पर पालतू जानवरों का घुमाना, घर के अनावश्यक कार्य कराना, शॉपिंग के दौरान महिलाओं के साथ शॉपिंग बैग ले जाना, बच्चों को उनके स्कूल बैग ले जाने समय, खेलते समय उनकी देखभाल करते हुए स्कूल छोड़ने वाले स्थानों तक ले जाना, ये काम से भी उनको जो है इस्तेमाल ना किया जाए इन कामों के लिए भी। पार्कों में बच्चों की देखभाल करना, आवा लेडीज क्लब कार्यों के दौरान उपस्थिति, यानी कि जो आवा के प्रोग्राम होते हैं, लेडीज क्लब में जो प्रोग्राम होते हैं वहां पर उपस्थिति ना हो जवानों की। वर्दी में सेवा कर्मचारियों के साथ सार्वजनिक स्थानों पर पिकनिक, मनोरंजन गतिविधियों या आयोजन, सर्वेंट क्वार्टर में रहना, किसी कर्मचारी की परमिट ड्यूटी के दौरान ट्रकों में सामान सहित ले जाना, महिलाओं, नागरिक अतिथियों अतिथियों के लिए निजी कार चलाना, भले ही वो सिविल ड्रेस में क्यों ना हो, और बीच में सेवानिवृत्त अधिकारियों के सहायक के रूप में इनका इस्तेमाल किया जाना। तो आप सबने देखा दोस्तों, ये बहुत अच्छी और बहुत बड़ी पहल है जिसका स्वागत है। चलिए अगली जानकारी की ओर आगे बढ़ते हैं। रिकॉर्ड ऑफिस और pcda सो रहे हैं, देखें अपना पीपीओ, कहीं आपको भी 100% के बजाय 60% तो नहीं दे दिया पेंशन। जी हां दोस्तों, आपको मैं पीपीओ दिखा करके समझाऊंगा कि कैसे रिकॉर्ड ऑफिस और pcda दोनों सो रहे हैं, क्योंकि पेंशनर्स को जो लागू है, जो सीधे साफ आंखों से दिखता है, समझ में आता है, उसको भी नहीं दिया गया और गलत पीपीओ जारी किया गया। उस पीपीओ को दिखा के आपको समझाता हूं, चलिए देखते हैं।
अब दोस्तों ये जो पीपीओ है ये एक फैमिली पेंशनर का पीपीओ है और अगर आप भी फैमिली पेंशनर हैं तो आपका पीपीओ निकाल करके इस चीज को जरूर चेक कर लें कि इस पीपीओ में जो चीजें मैं अभी बताने जा रहा हूं। ये एक हवलदार एक्स ग्रुप के हवलदार का पीपीओ है दोस्तों और इनकी सर्विस साढ़े अठारह साल की सर्विस में वो रिटायर हुए थे और प्री 2006 के रिटायरी थे, 2006 से पहले के रिटायरी थे। तो इनका जो OROP 2 का जो टेबल है वो टेबल नंबर 7 है, क्योंकि 2016 के पहले के रिटायरीज के लिए टेबल नंबर 7 है, बाद वालों के लिए टेबल नंबर 8 है। अब यहाँ पर जो महत्वपूर्ण बात है आप देखिए, 30 अगस्त 2023 को इनकी मृत्यु होती है और उनकी मृत्यु के बाद इस फैमिली पेंशनर के
लिहाज से इस पीपीओ को इशू किया जाता है। अब ये जो पीपीओ है, आप देखिए ये पीपीओ कब इशू किया गया है, जैसे आप देख पा रहे हैं ये पीपीओ इशू किया गया है 2023 में, 31 अक्टूबर 2023 में। अगस्त में पेंशनर की डेथ होती है और 31 अक्टूबर 2023 को उनका पीपीओ जारी हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात, 2005 के रिटायरी हैं, यानी कि उनकी उम्र लगभग आज के डेट में 50 से 55 साल के बीच में होगी। और उनके फैमिली पेंशनर को पेंशन कितना में शुरू किया गया, आप देखिए उनकी मृत्यु हुई है 2023 में और उनका रिटायरमेंट का जो साल है वो 2005 है, तो उस हिसाब से और साढ़े सोलह सत्रह साल सर्विस करके वो रिटायर हुए हैं, तो लगभग 50 से 55 साल की उनकी उम्र थी मृत्यु के समय में। तो उनको जो फैमिली पेंशनर को जो दिया गया है फैमिली पेंशन चौदह हजार छह सौ छत्तीस रुपए, यानी कि दोस्तों जो ordinary family pension enhance rate में रेट में शुरू किया जाना चाहिए था, जितना पेंशनर को पेंशन मिलना चाहिए मिल रहा था उतना ही फैमिली पेंशनर को भी पेंशन मिलना चाहिए था, लेकिन उनका जो पेंशन है नॉर्मल रेट में शुरू कर दिया गया है। आप देखिए तो इस तरीके से कई सारे ऐसे पेंशनर्स हैं जिनको पता नहीं चलता तो वो यही लेते रहेंगे, लेकिन जिनको पता चल जाएगा कि उनको गलत पेंशन मिला है वो जरूर जागेंगे और अपनी कार्रवाई करेंगे। अब इन पेंशनर को मैंने गाइड कर दिया है कैसे क्या करना है, उनको जरूर ही एनहांस रेट में ऑर्डिनरी फैमिली पेंशन मिलेगा और पेंशनर को जो उनके पेंशनर जो ओरिजिनल पेंशनर थे उनको जितना पेंशन मिल रहा था, इन फैमिली पेंशनर को भी उतना ही पेंशन आगे सात साल तक मिलेगा। उसके बाद फिर वो रूल के हिसाब से उनका पेंशन साठ परसेंट हो जाएगा।
आप सबने देखा दोस्तों, आप भी अगर फैमिली पेंशनर हैं तो आपका पीपीओ चेक जरूर करें। चलिए अगली जानकारी की ओर आगे बढ़ते हैं। इकतीस जनवरी को क्या क्या महत्वपूर्ण है देखें। जी हाँ दोस्तों, इकतीस जनवरी यानी कि आज से दो दिन बाद क्या क्या महत्वपूर्ण है। सबसे पहले जनवरी का पेंशन खाते में आएगा। जी हाँ, जनवरी महीने का पेंशन स्पर्श के जितने भी पेंशनर्स हैं उनके खाते में उनका पेंशन जनवरी महीने का इकतीस जनवरी को आ जाएगा। अगला महत्वपूर्ण है दोस्तों, ये जरूर कर लें। जी हाँ दोस्तों, इकतीस जनवरी 2024 तक जीवन प्रमाण पत्र को सबमिट करने का समय को बढ़ाया गया है। अब 31 जनवरी बिल्कुल नजदीक है और आज तक अगर आपका लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट नहीं हुआ है या रिजेक्ट हुआ है तो जरूर चेक करें, और अगर ऐसा प्रॉब्लम है तो दोबारा से लाइफ सर्टिफिकेट 31 जनवरी 2024 से पहले पहले सबमिट कर दें दोस्तों, ताकि आपका पेंशन ना रुके। चलिए, और तीसरा क्या है, डीएडीआर का 50 या इक्यावन परसेंट होने पर मुहर। जी हाँ दोस्तों, DA या डीआर हमें 31 जनवरी 2024 को ही पता चल जाएगा कि हमारा 50 परसेंट होगा या इक्यावन परसेंट होगा, क्योंकि एआईसीपीआईएन के दिसंबर महीने के आंकड़े जारी हो जाएंगे दोस्तों। ये जो सामने आप आंकड़े देख पा रहे हैं ये नवंबर 2023 महीने के आंकड़े हैं। जैसे ही इसी तरीके के आंकड़े दिसंबर 2023 के आ जाएंगे तो हमें हमारा डीएडीआर जनवरी 2024 से कितना परसेंट मिलेगा, 50 परसेंट मिलेगा, इक्यावन परसेंट मिलेगा, उसका साफ साफ आईना की तरह जो है चीजें सामने आ जाएंगी और 50 परसेंट या इक्यावन परसेंट उसका क्लैरिफिकेशन हमें मिल जाएगा जैसे ही आंकड़े सामने आ जाएंगे। तो 31 दिसंबर हमारे लिए महत्वपूर्ण दिन है दोस्तों। चलिए अगली जानकारी दोस्तों, 1 फरवरी क्यों है अहम, देखिए समझिए। आपने अभी अभी 31 जनवरी के बारे में जानकारी ली, अब 1 फरवरी क्यों है अहम दोस्तों? सबसे पहले सैनिकों, पूर्व सैनिकों और डिपेंडेंट्स के लिए ये सुविधा की शुरुआत होगी। जी हां, अयोध्या सैनिक सदन जो 1 फरवरी 2024 से शुरू होने जा रहा है, अयोध्या में हमारे लिए रहने की, चाहे आप सैनिक हैं, चाहे पूर्व सैनिक हैं, चाहे आप उनके आश्रित हैं, आपके लिए रहने की सुविधा के लिए जो है अयोध्या सैनिक सदन जो है अयोध्या में स्थापित की गई है, जिसकी शुरुआत 1 फरवरी 2024 से हो जाएगी। अब ये जो सामने लेटर देख पा रहे हैं जिसमें पूरी जानकारियां दी गई हैं कि कैसे आपने बुक करना है, यहाँ पर मोबाइल नंबर भी दिया गया है, किस तरीके से आप बुक कर सकते हैं, क्या-क्या सुविधाएं वहां पर हैं, कितना चार्जेस आपसे लिया जाएगा, सभी बातें इस लेटर में लिखी लिखी गई है दोस्तों। और आपको इस लेटर को पढ़ने के लिए, विस्तृत तौर से पढ़ने के लिए आप वीडियो को पॉज कीजिए और इसमें जो भी प्रावधान, जो भी बातें, जो भी सुविधाएं लिखी गई हैं उनको पढ़ लें। और अगर आप भी प्लानिंग कर रहे हैं रामलला के दर्शन के लिए अयोध्या जाने का, तो जरूर इस सुविधा का फायदा उठाएं और अपने परिजनों के साथ भी इस बात को जरूर शेयर करें। चलिए, और क्या अहम है 1 फरवरी को? दूसरा अहम है CSD कोटा में बदलाव लागू होगा। जी हां दोस्तों, CSD कोटा में बदलाव जो है 1 फरवरी 2024 से लागू होने वाला है। ये जो सामने आप लेटर देख पा रहे हैं जो कि कार पॉलिसी से जुड़ा हुआ लेटर है, यानी कि हमें जो कार खरीदने के लिए मैक्सिमम 8 लाख रुपए तक का हम कार खरीद सकते हैं। पहले हम सिर्फ 2 कार खरीद सकते थे, रिटायरमेंट से पहले एक, रिटायरमेंट के बाद एक, लेकिन अब उस चीज को बदल दिया गया है दोस्तों और 1 फरवरी 2024 से ये लेटर जो है लागू हो जाएगा और इस लेटर के हिसाब से हम कुल जो है 4 कार खरीद सकते हैं। अगर आप जवान हैं, हवलदार तक हैं तो आप 4 खरीद सकते हैं, आप जेसीओ हैं तो आप 5 खरीद सकते हैं। ऑफिसर्स या ऑनरेरी कमीशन जो ऑफिसर्स हैं उनके लिए कोई लिमिट नहीं है, सिर्फ 8 साल का गैप होना जरूरी है। तो आप 4 कार खरीद सकते हैं अगर जवान है तो, जेसीओ है तो 5 कार खरीद सकते हैं, बीच में गैप 8 साल का होना जरूरी है। लेकिन आप चाहे रिटायरमेंट के बाद हो, चाहे आप सर्विस में रहते हो, कभी भी खरीदें, टोटल मिलाकर के 4 या 5 कार आपको लागू है। जो आर्मी हेडक्वार्टर ने ये जो रूलिंग लागू जारी किया है, ये रूलिंग दोस्तों 1 फरवरी 2024 से लागू हो जाएगा, इस लिहाज से 1 फरवरी 2024 अहम है दोस्तों। अगला जो है 1 फरवरी को क्या होगा, अंतरिम budget आएगा, ये है आशाएं। जी हां दोस्तों, 1 फरवरी 2024 को देश के संसद में देश की वित्त मंत्री जो है अंतरिम budget पेश करेंगी, जो कि एक चुनावी budget भी है दोस्तों, क्योंकि 2024 में आगे 2-3 महीने बाद चुनाव भी होने वाले हैं। तो ऐसे में हम क्या आशा कर सकते हैं इस budget से? सबसे पहले आशा दोस्तों, टैक्स लिमिट बढ़ने के आशाएं हैं। जी हाँ, जो पचास हजार रुपए का एक स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलता है उसको भी एक लाख करने की बात सामने आ रही है, ऐसी जो जानकारियां सामने आ रही है, और टैक्स लिमिट को भी शायद बढ़ाया जाए, ऐसी आशाएं हैं। अगला जो दोस्तों 18 महीने का DA डीआर, दोस्तों 18 महीने का DA डीआर का जो Arrear है उसका सीधा डिक्लेरेशन जो है budget में नहीं होगा, लेकिन अगर पेंशन budget में बढ़ोतरी की जाती है, अगर कर्मचारियों के जो भुगतान करने वाले जो आ, आ, पेमेंट भुगतान करने वाली जो राशि है या पेंशन के लिए जो धार्य किया जाता है budget, उसमें अगर बढ़ोतरी हो जाती है तो उससे एक संकेत मिलेगा कि हाँ 18 महीने का DA डीआर मिल सकता है। आगे दोस्तों पेंशन में सुधार, जी हाँ आप सबको पता है कि वित्त सेक्रेटरी यानी कि जो वित्त सचिव है उनके अध्यक्षता में एक टीम ने अपनी रिपोर्ट सौंपी है सरकार को, तो उस रिपोर्ट के हवाले से जो आने वाले समय में एनपीएस में क्या सुधार होने जा रहे हैं, एनपीएस में ऐसे क्या लुभावनी चीजें हैं जो सरकार लागू कर सकती है, उसके बारे में भी हमें 1 फरवरी को ही पता चलेगा अंतरिम budget आने के बाद दोस्तों। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इन्हीं जानकारियों के साथ आया था। आगे और कोई जानकारी आपसे सरोकार रखने वाला विषय लेके मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।